कोई उंगली अगर आंख दिखाएगा तो आंख फोड़ देंगे, उंगली काट लेंगे। हमको तो रामलीला मैदान में लोग रामलीला करते हैं, वहीं ज़्यादा लोग राम के गुण गाते हैं। राम पुरुषोत्तम राम है, सब लोगों को वहीं लोग सब लोग पूजा करते हैं पुरुषोत्तम राम को। यह राम जी को राजनीति में लाने का क्या आवश्यकता है? कारण कि व्यवसाय हम पचासों साल से किए हैं पैसा के लिए, राजनीति पैसा के लिए नहीं किए हैं। तो कि खुद वैष्णव हम हैं, जो दारू शराब पहले से उनका धंधा है बेचने का, आ, मीट मछली खाने का, उस श्री राम को नाम जपने का उनका तो हक ही नहीं बनता है। आज तक हमारे किचन में लहसुन प्याज तक नहीं बनता है। तो हम लोग तो राम के ही पूजा करते हैं, विष्णु भगवान के ही। चोला गेरुआ धारी बनकर साधु बनते हैं, या काम वही कुकर्म करते हैं। तो में चौपाई है कि मुनि न है निशाचर घोरा, सत्य वचन कपिमान मोरा। <laughs> तो हमारे समर्थक को अगर आंख दिखाएगा तो आंख काढ़ेंगे, उंगली दिखाएगा तो उंगली काट देंगे, और न किसी को दबाएंगे या न दबेंगे।
सावधान है, और नहीं तो सावधानी हटेगी या दुर्घटना घट जाएगी।
आश्वासन देते हैं कि नीलम देवी जीतेंगी तो आप मतलब लूट खसोट नहीं होगा या कुछ नहीं होगा, ये सारी चीजें। Bihar की राजनीति में बहुत ही चर्चा हो रही है। Bihar के आरा की चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि Bihar के आरा में MLC साहब जो उतर चुके हैं मैदान में। आरा Nagar Nigam का चुनाव है और Nagar Nigam चुनाव में भवा नीलम देवी महापौर प्रत्याशी के रूप में उतरी हुई हैं। वहीं दूसरी तरफ बात करें तो व्यवसायी समाज जो है वो पूरा कुनबा एकजुट होने की कगार पे है, क्योंकि MLC राधाचरण सेठ ने बड़ा बयान दिया है। कहा है जो व्यवसायियों को अगर छू भी देंगे, अगर उनको ताक भी देंगे तो उनकी आंख निकाल लेंगे, उनकी उंगलियों को काट देंगे। खुला ऐलान कर दिया है कि आरा में खौफ का माहौल सेठ जी खुद रहते हुए नहीं होने देंगे। ये खुला ऐलान के बाद अब हम आ चुके हैं और जानेंगे कि इस बार का निगम चुनाव आखिर सेठ जी आए हैं तो नीलम देवी किस तरीके से लड़ रही हैं और क्या माहौल है आरा का। बाकी नमस्कार, आप देख रहे हैं Asha ek bharat, मैं रैना सिंह। और चलिए सर से बात करते हैं। MLC साहब कैसे हैं?
चलिए, आपका भी
क्या, क्या
चैनल को हम शुभकामना देते हैं।
सर कैसे देख रहे हैं चुनाव को लेके? आप पूरा कैंपेनिंग कर रहे हैं, सब जगह जा रहे हैं, माहौल क्या है?
माहौल जनता के हाथ में है, पच्चीस प्रत्याशी खड़ा हुए हैं। अब यहाँ जनता फैसला करेगी कि कौन अच्छा से सेवा कर सकते हैं, कौन आरा का विकास कर सकते हैं। हम भी दूसरा बार जनता के सहयोग से चुनाव जीते हैं, जबकि लोकल बॉडी भोजपुर और बक्सर में कभी दोबारा कोई जीता नहीं है।
जी बिल्कुल बिल्कुल। तो जनता का अपार सेवा मिला है आपको और जनता का सेवा करने के कारण ही आप जीते हैं।
जनता ही वोट के राज में जनता ही मालिक होती है, तो जनता जिसको ताज पहनाना चाहेगी वही लोग जीतेंगे। नीलम देवी को लोग समझेगा कि नहीं, इनको बनने से आरा के जनता को सुरक्षित महसूस होगा, Nagar Nigam में विकास होगा। जो आज नरक निगम बना हुआ है, भ्रष्टाचारियों का अड्डा हुआ है, तो हम भोजपुर के जनता से आग्रह और निवेदन करेंगे कि अगर नीलम देवी जीत जाती हैं तो भ्रष्टाचारियों का वहाँ से खत्मा हो जाएगा और Nagar Nigam सुंदर Nagar Nigam होगा, अच्छा Nagar Nigam होगा। सब लोग सभी वार्ड को माने अच्छा काम, साफ सफा, साफ सफाई होगा। इसको हम आश्वस्त करते हैं भोजपुर की जनता को।
लोग कहता है कि जितने भी महापौर बनते हैं, लोग आ, लोग कहता है कि जितने भी महापौर बनते हैं वो महापौर बनने के बाद बस लूटना चालू कर देते हैं। ये हम नहीं कर रहे हैं, ये जनता कहती है। हम सर्वे कर रहे हैं, कई सारे सर्वे में तो 28 दिसंबर इलेक्शन है वो भी नहीं पता है, महिला प्रत्याशी लोग हैं ये भी नहीं पता है, पांच को महिला प्रत्याशी का नाम पूछते हैं तो मुंह बा देता है लोग। ये स्थिति है Nagar Nigam चुनाव की। तो आप कैसे आश्वासन देते हैं कि नीलम देवी जीतेंगी तो आप मतलब लूट खसोट नहीं होगा या कुछ नहीं होगा, ये सारी चीज़ें?
कारण कि व्यवसाय हम पचासों साल से किए हैं पैसा के लिए, राजनीति पैसा के लिए नहीं किए हैं। कारण कि जो राजनीति करते हैं सिर्फ सेवा के भावना से करते हैं। बहुत लोग मेवा के लिए लड़ रहे हैं चुनाव, लेकिन हम भोजपुर के जनता से आश्वस्त करते हैं, भरोसा दिलाते हैं कि हम भी छः साढ़े छः साल रहे, आज तक के लिए पान कोई खिलाया हो तो कह दीजिए। ईमानदारी के साथ सब लोगों को इज्जत मान सम्मान अपने दरवाजे से लेकर और सबको हम एक समान समझते हैं।
सर, सवाल ये भी है कि कई सारे जगह लग रहा है कि मतलब कई सारे लोग लिख रहे हैं कि जो श्री राम भगवान को लेके आते हैं उनको इस बार लाना है, आप इस पर क्या कहिएगा?
राम को तो रामलीला मैदान में लोग रामलीला करते हैं, वहीं ज़्यादा लोग राम के गुण गाते हैं। राम पुरुषोत्तम राम है, सब लोगों को वही लोग सब लोग पूजा करते हैं पुरुषोत्तम राम को। यह राम जी को राजनीति में लाने का क्या आवश्यकता है? हाँ, खुद सभी लोग जानते हैं कि खुद वैष्णव हम हैं, जो दारू शराब पहले से उनका धंधा है बेचने का, आ, मीट मछली खाने का, उस श्री राम को नाम जपने का उनका तो हक ही नहीं बनता है। आज तक हमारे किचन में लहसुन प्याज तक नहीं बनता है। तो हम लोग तो राम के ही पूजा करते हैं, विष्णु भगवान के ही पूजा करते हैं। विष्णु विष्णु जो जो कि हम लोग विष्णु संप्रदाय को ही मानते हैं, तो वहाँ जो जो झूठी राम का पर माने नाम नाम जम जपते हैं और मीट मछली खाते हैं, शराब पीते हैं, तो वो भजने में कुछ है। चोला गेरुआ धारी बनकर साधु बनते हैं या काम वही कुकर्म करते हैं। तो, तो एक राम चरित्र में चौपाई है कि मुनि न है निशाचर घोरा, सत्य वचन कपि मानहु मोरा।
तो मैंने ये कहना है सर कि
<laughs> तो, तो हनुमान जी जा रहे थे सजीवनी बूटी लाने के लिए, तो राक्षस वहाँ श्री राम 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 जप रहे थे, तो हनुमान जी पहचान गए। तब वहीं पर समझे कि ये नकली है, तो उनका अंत करके ही जा आगे बढ़े और जाके संजीवनी बूटी लाकर लक्ष्मण जी को बने जिंदा कराए।
तो मतलब आप कह रहे हैं कि श्री राम भगवान ने जो सृष्टि को रचा है उनको कौन लेके आने वाला है या उनको कौन ला सकता है?
हाँ,
जो भगवान जिन जो हम लोगों को रचे, हम लोग उनको कैसे लेके आते?
सब लोग को माने जन्मदाता है श्री राम जी, सब लोग को एक एक जनता का माने सब पशु पक्षी नर सबको माने जन्मदाता है प्रभु राम। तो यहाँ राम के नाम पर दुहाई लोग दे रहा है, तो झूठी ये बात है ये जो प्रचार कर रहे हैं।
सर सवाल ये भी है कि व्यावसायिक लोगों पे आपने मैंने बड़ा आपका वीडियो चल रहा है वो सोशल मीडिया पे भी और news पे भी, कि आपने कहा कि अगर कोई भी आंख उठा के उल्टा देख लेगा या उंगली उठा दिया तो मैं उंगली काटना भी जानता हूं और आंख निकालना भी जानता हूं।
तो हम लोग का तो माने सब लोग यहाँ भोजपुर के जनता जानती है कि कैसे हम आगे बढ़े हैं। <laughs> कोई कोई माने कहने का बात है। तो हम तो बोले हैं कल ही कि हमारे समर्थक को कोई उंगली अगर आंख दिखाएगा तो आंख फोड़ देंगे, उंगली काट लेंगे। तो तो सामने वक्त आएगा को कोई हमारे समर्थक को अगर आंख दिखाएगा तो आंख काटेंगे, उंगली दिखाएगा तो उंगली काट देंगे,
मैंने गलत नहीं होने देंगे।
नहीं गलत नहीं हो, होने देंगे, और न किसी को दबाएंगे या न दबेंगे।
अच्छा सर, सवाल ये भी है कि अभी क्या रिस्पॉन्स मिल रहा है नीलम देवी को? आप तो घूम रहे हैं, क्या कुछ लग रहा है आरा की जनता के बीच में क्या माहौल?
अरे हम लोगों से तो ज़्यादा आप लोग घूमते हैं, <laughs> पत्रकार लोग हैं, मीडिया वाले लोग, वो ना सब जगह जाते हैं, वही लोग ना बताएंगे। हम लोग तो सोच रहे हैं कि सब हमारा वोट है और सब लोग हम हम लोग को आशीर्वाद दे रहा है, कारण कि हम लोग का परिवार का एक एक जनता भोजपुर को जानती है कि बखूबी से हम लोग कैसे सेवा करते हैं और कैसे लोगों का काम करते हैं। आज तक हमारे दरवाज़ा से कोई निराश होकर नहीं लौटे हैं। जितना बन पड़ता है निस्वार्थ भाव से हम सेवा करते हैं और सभी लोगों को काम करते हैं।
अच्छा, सबसे हम एक चीज पूछते हैं सर कि जाति धर्म ज्यादा हावी है इस बार Nagar Nigam चुनाव में या विकास? विकास मुद्दा होना चाहिए या ये जाति का फैक्टर हो जा रहा है, कोई, कहीं धर्म का फैक्टर हो जा रहा है?
न इस लड़ाई में कोई पार्टी फैक्टर है न कोई जात फैक्टर है। हम लोग को तो सभी लोगों से आग्रह निवेदन कर रहे हैं कि सभी धर्म के लोग, जाति के लोग हमको माने MLC भी जिताए हैं और इस चुनाव में भी सभी धर्म जाति के लोग हमारे भ- बाबा को जिताएंगे। जो नीलम देवी खड़ी हुए हैं, सात नंबर उनका चुनाव चिन्ह है सिलाई मशीन, उ- उस पर एक एक जनता वोट देकी देकर भारी मतों से विजयी बनाएगी।
बिल्कुल, तो देखिए ये सेठ जी हैं, राधाचरण सेठ जी, और इन्होंने खुला ऐलान भी कर दिया है, डंके की चोट पे इन्होंने कहा है कि इस बार भारी मतों से नीलम देवी जीतने जा रही हैं। यहाँ पे अ, नीलम देवी जी के पति और अ, हाकिम प्रसाद जी हैं और पूर्व में अध्यक्ष भी रह चुके हैं, जिला परिषद अध्यक्ष भी रह चुके हैं। इनकी पत्नी इस बार चुनाव लड़ रही हैं और ये भी मैदान में उतरे हुए हैं, छोटे भाई हैं सेठ जी के। क्या लग रहा है माहौल, क्या रिस्पॉन्स क्या है? वो तो कह दिया कि आप ही लोग बताइएगा, आप क्या देख रहे हैं?
देखिए, स्पष्ट बताते हैं, हम ज़्यादा नहीं कहना चाहते हैं।
जी।
लड़ाई 25 लोग नॉमिनेशन किए थे और हेहो पेपो आ चाहे बैनर पोस्टर के द्वारा 11-12 लोग वोट मांगे और लड़ाई आकर के 4-5 चर्चा में है, उसमें 4-5 में दो गो तो भ्रष्टाचारी है।
हाँ। अच्छा, सब, सब पूरा एकदम निकाल चुके हैं डिटेल आप।
और ए, एक बात सुनिए, वो 4-5 में दो भ्रष्टाचारी है और एक अपराधी है
हाँ जी जी,
और उसके बीच में एक मैं हूँ। और जनता मन बना चुकी है, वो होना ही वाला है, नहीं तो पूरा भोजपुर के जनता सावधान है, और नहीं तो सावधानी हटेगी या दुर्घटना घट जाएगी। इसलिए सारा आरा के लोग संकल्पित है और सिलाई मशीन पर वोट देने के लिए भ्रष्टाचारी और अपराधी के खिलाफ में गोलबंद है।
तो देखिए इस तरीके से सावधान कर रहे हैं पूरे आरा की जनता को। और ये कहा जाता है त्रिदेव यहाँ पे प्रकट हो जाते हैं, जब तीन भाई जब एक साथ रहते हैं तो कहा, कहा जाता है कि त्रिदेव साक्षात त्रिदेव का दर्शन हो जाता है। और आप कह रहे हैं कि हम नहीं बोलेंगे, बताइए क्या, क्या लग रहा है, क्या, क्या लग रहा है?
हम भोजपुर वासियों को खास करके शहर के तमाम मतदाता से यही आग्रह करेंगे कि सात नंबर सिलाई छाप पर बटन दबाकर हमारी भावा नीलम देवी को विजयी बनावे।
ढेर लोग कहता कि वैश्य समाज उनके लोग के है।
वैश्य समाज के कोई के ना हो, वैश्य समाज हमनी के वोट दी लोग, सारा बस वोट हमनी के दी लोग।
तो देखिए खबर में इतना ही। आप देख रहे थे Asha ek bharat, मैं रैना सिंह। आपका प्यार समर्थन लगातार मिल रहा है, इसके लिए आप सभी का शुक्रिया। जरूर बताइएगा आपको क्या लगता है, क्या माहौल है और क्या अपडेट है, आप भी जरूर बताइए। Nagar Nigam चुनाव में महापौर आखिर कौन बनने जा रहा है। रोशन गुप्ता के साथ मैं रैना सिंह, आरा, भोजपुर, Bihar.
आपका अपना Asha ek bharat को सब्सक्राइब करिए भैया, और साथ ही साथ बेल बटन दबाना ना भूले, क्योंकि बेल बटन दबाइएगा तभी तो खबर फटाफट पाइएगा।